नमस्कार, Shabd Sanchi के इस समाचार बुलेटिन में आप सबका स्वागत है। पहले सुनिए मुख्य समाचार। अमेरिका ने धार्मिक स्वतंत्रता की गंभीर अवहेलना को लेकर चीन और पाकिस्तान सहित 10 देशों को विशेष चिंता वाली श्रेणी में रखा। जम्मू कश्मीर में जम्मू संभाग के सांबा जिले में अंतर्राष्ट्रीय सीमा से सटे इलाकों में प्रशासन ने रात का कर्फ्यू लगाया। अंतर्राष्ट्रीय पर्पल उत्सव 2024 दिव्यांगजनों की सहायता के लिए पहली टोल फ्री हेल्पलाइन की शुरुआत। हम अयोध्या नहीं जा सकते, लेकिन राम हमारे दिल में है, कहा कैलिफोर्निया इंडियंस ग्रुप ने। अब समाचार विस्तार से। अमेरिका के विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन ने धार्मिक स्वतंत्रता की गंभीर अवहेलना करने के मामले में विशेष चिंता वाले देशों की श्रेणी में चीन, पाकिस्तान, उत्तर Korea, Cuba, Eritrea, Iran, Nicaragua, रूस, सऊदी अरब, ताजिकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और म्यांमा को रखा है। श्री ब्लिंकन ने अल शबाब, बोको हराम, अयात तहरीर अल शाम, हूती, आईएसआईएस साहिल, आईएसआईएस पश्चिम अफ्रीका, अलकायदा के सहयोगी जमात नस्र अल इस्लाम वल मुस्लिमीन और तालिबान को विशेष चिंता वाले गुट के रूप में भी चिन्हित किया है। श्री ब्लिंकन ने अपने बयान में कहा कि कांग्रेस द्वारा उन्नीस में अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता अधिनियम को पारित करने और प्रभावी बनाने के बाद धार्मिक स्वतंत्रता को आगे बढ़ाना अमेरिकी विदेश नीति का मुख्य उद्देश्य रहा है। इसके अलावा ब्लिंकन ने धार्मिक स्वतंत्रता के गंभीर उल्लंघन के मामले में विशेष निगरानी सूची के देशों के रूप में अल्जीरिया, अजरबैजान, मध्य अफ्रीकी गणतंत्र, कोमोरोस और वियतनाम को श्रेणीबद्ध किया है। जम्मू कश्मीर में जम्मू संभाग के सांबा जिले में प्रशासन ने अंतर्राष्ट्रीय सीमा से सटे इलाकों में रात का कर्फ्यू लगा दिया है ताकि सीमा सुरक्षा बल सीमावर्ती क्षेत्रों में अधिक बेहतर तरीके से काम कर सके और किसी भी राष्ट्र विरोधी गतिविधि के षड्यंत्र को नाकाम कर सके। सांबा के जिला मजिस्ट्रेट अभिषेक शर्मा ने बताया कि अंतर्राष्ट्रीय सीमा के पास अनुच्छेद 144 के अंतर्गत रात्रि कर्फ्यू लगा दिया गया है। आदेश के अनुसार सांबा जिले में अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर एक किलोमीटर लंबी पट्टी पर रात 9 बजे से सुबह 6 बजे तक नागरिकों का आवागमन प्रतिबंधित रहेगा। यदि किसी कारणवश आवागमन आवश्यक हुआ तो संबंधित व्यक्तियों को अपने पहचान पत्र सीमा सुरक्षा बल और पुलिस अधिकारियों को दिखाने होंगे। यदि कोई व्यक्ति निर्दिष्ट आदेश का उल्लंघन करता पाया गया तो उस पर कानून के अनुसार कार्यवाही की जाएगी। यह आदेश दो महीने की अवधि तक प्रभावी रहेगा।
देश में सभी वर्ग के लोगों के लिए केंद्र सरकार की तमाम योजनाएँ उन तक पहुंचें और उनकी सभी समस्याओं को समय से निपटारा हो, इसे लेकर सरकार प्रतिबद्ध है। इसी के तहत दिव्यांग लोगों की सहायता के लिए पहली राष्ट्रीय टोल फ्री हेल्पलाइन की शुरुआत की गई। हेल्पलाइन नंबर का उद्देश्य 24 घंटे और सातों दिन दिव्यांग लोगों के लिए सहायता की सुविधा प्रदान करना है। गोवा में आयोजित हो रहे अंतर्राष्ट्रीय पर्पल फेस्टिवल 2024 के दौरान एक आठ शून्य शून्य दो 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 शून्य एक चार हेल्पलाइन नंबर लॉन्च किया गया। इस मौके पर सामाजिक न्याय राज्य मंत्री रामदास अठावले और दिव्यांगजन सशक्तिकरण विभाग के सचिव राजेश अग्रवाल भी मौजूद थे। इस मौके पर राजेश अग्रवाल ने कहा कि ये पहल दिव्यांगता से संबंधित परेशानियों को संबोधित करने के लिए समर्पित पहली IVRS interactive voice response system helpline है, जिसमें 21 प्रकार की दिव्यांगता शामिल की गई है। उन्होंने बताया कि हेल्पलाइन की व्यापक सेवाओं में दिव्यांगता की रोकथाम, प्रबंधन, विशेष स्कूलों में शैक्षिक अवसरों और केंद्र और राज्य सरकार की योजनाओं के बारे में जानकारी शामिल है। इसके अतिरिक्त ये व्यावसायिक प्रशिक्षण, नौकरी के अवसरों और विशेष रोजगार के बारे में विशिष्ट जानकारी प्रदान करता है। उन्होंने बताया कि हेल्पलाइन का उद्देश्य परिवारों को अनावश्यक और महँगी परिवहन लागत वहन करने की आवश्यकता को कम करना है। ये भी कहा कि भारत में छह टेलीफोन सर्किलों में मौजूदा बुनियादी ढांचे का लाभ लेते हुए हेल्पलाइन दिव्यांगजन और उनके परिवारों की भाषाई और विविध आवश्यकताओं को पूरा करती है। अयोध्या में 22 जनवरी को होने वाले राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा महोत्सव का जश्न मनाने की अमेरिका में भी तैयारियाँ तेज हो गई हैं। इस ऐतिहासिक महोत्सव के अवसर पर अमेरिका के प्रमुख शहरों में कार रैलियाँ निकाली जाएँगी। आयोजकों ने कहा कि हम अयोध्या नहीं जा सकते, लेकिन राम हमारे दिल में हैं। कैलिफोर्निया इंडियंस कर रहा है रैली का आयोजन। पिछले हफ्ते वॉशिंगटन, शिकागो और अमेरिका के अन्य शहरों में कई रैलियाँ आयोजित की गई थीं। अमेरिका में कैलिफोर्निया इंडियंस नाम का समूह भगवान श्री राम की घर वापसी का जश्न मनाने के लिए 20 जनवरी को विशाल कार रैली का आयोजन करने जा रहा है। आयोजकों ने कहा कि रैली में 400 से अधिक कारों के प्रतिभाग करने की संभावना है और ये रैली साउथ बे से प्रतिष्ठित गोल्डन गेट ब्रिज तक जाएगी। आयोजकों ने कहा कि उत्तरी कैलिफोर्निया के भारतवंशी भारत के आधुनिक इतिहास के सबसे बड़े और गौरवपूर्ण कार्यक्रम का जश्न मनाने के लिए एकजुट हैं।
स्थानीय मंदिरों और भारतवंशियों ने 22 जनवरी को भी विशेष आयोजन करने की तैयारी की है। पूरे अमेरिका में स्थानीय मंदिर और प्रवासी संगठनों ने 22 जनवरी तक विशेष उत्सव आयोजित करने की योजना बनाई है, क्योंकि 22 जनवरी को ही अयोध्या में बन रहे राम मंदिर में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होगी। इस खबर के साथ ही Shabd Sanchi के समाचार बुलेटिन का ये अंक संपन्न हुआ। अब दीजिए इजाज़त, नमस्कार।